Ben ten alien force के प्राइमोस एपिसोड में जब vilgax codon stream से निकलता है तब उसका हाइट इतना ज़्यादा कैसे बढ़ गया? codon stream में ऐसा क्या है जो vilgax को एक जायंट vilgax में तब्दील कर दिया? इसका जवाब आज हम जानेंगे आज के हमारे इस वीडियो में। So watch till end without skipping the video. Vilgax के जायंट होने का राज codon stream में ही छुपा है, तो आइए codon stream के बारे में जान लेते हैं। codon stream में मिल्की वे गैलेक्सी के सभी प्लैनेट्स में रहने वाले डिफरेंट डिफरेंट स्पीसीज के डी एन ए सैंपल्स मौजूद है। codon stream के कई अलग फीचर्स भी है। स्पेशली codon stream के ऊपर मैंने अलग से एक वीडियो बना रखी है, इस वीडियो के बाद आप उस वीडियो को भी चेकआउट कर सकते हो। codon stream का एक फीचर यह है कि ये किसी भी स्पेसीज के डी एन ए में हुई गड़बड़ी को पहचान सकता है, जैसे कि स्पेसीज आराकनाचिम में हुई बदलाव को codon stream ने पहचान लिया था और codon stream डी एन ए में अल्टरनेशन भी कर सकता है। ओमनिट्रिक्स codon stream के साथ लिंक्ड होने के वजह से ओमनिट्रिक्स का यूजर डिफरेंट एलियन में ट्रांसफॉर्म हो सकता है। ये codon stream का बायो एनर्जी है जो स्पेसीज में हुए बदलाव को पहचान सकता है और उनमें बदलाव ला सकता है। इस तरह codon stream के बायो एनर्जी का कॉम्बिनेशन vilgax पर भी असर किया, पर vilgax पहले से ही एक म्यूटेंट था क्योंकि उसने दस दुनिया को जीतकर उनके हीरोज का पावर को ऑब्जर्व कर लिया था। इसलिए codon stream ने उसे किसी और फॉर्म में म्यूटेंट करने के बजाय उसे एक जायंट फॉर्म में ट्रांसफॉर्म कर दिया। इस फॉर्म में vilgax वेबिक जितना बड़ा हो गया था, पर वो उतना ज़्यादा ताकतवर नहीं बन पाया था, इसलिए वेबिक ने उसे आसानी से स्पेस में फेंक दिया था। आखिर में जैसे कि आजमत ने कहा कि codon stream का असर खत्म हो जाने से vilgax अपने असली फॉर्म में आ जाएगा और वैसा ही हुआ। दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करना और ऐसे ही इंटरेस्टिंग टॉपिक्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।